ये बनारस, बनारस के रचनाकारों पर हम हमेशा से गर्व करते हैं और ये गर्व हमेशा बना रहेगा मैं ये द्रावपदी का उधरण इसलिए सुना रहा था कि कभी चाहे तो हसा सकता है, कभी चाहे तो रुला सकता है कभी आपके समवेदनाओं को ऐसा जख़ोर देता है कि वो कविता में जिट तरह से आपको चाहे उस तरह से बहार देने की छमता रखता है मैं ऐसे ही एक बहुत अच्छे रचनाकार जो हमारे बीच, हमारे मित्रता के गौरों है उनको आमंत्रित करता हूँ उनके कविताओं में ये टाकत है कि वो इन वर्तमान समाज के स्थितियों को अपने शब्द संयोजन से इस तरह से चमतकारी करके आपके सामने प्रस्तुत करते हैं कि आपका मन और मस्तिस मुह लेने की छमता रखते हैं आदर्णी महेश चंद जैसवार जी हमारे बीच में है जोड़दार तालियां बजाईए महेश जैसवार जैसवार और इस्तफाकन आज ही के दिन इनका जनम दिन है इसलिए तालियां दुबनी होने चाहिए जनम दिन के लिए बहुत धनवाद आदर्णी दमदार विया बंच पर उपस्तिक सभी हमारे साथी और सम्वानित कभीगा और सामने बेटे स्रोता मैं यहाँ विलंब से आया लेकिन इतना विलंब नहीं हुआ कि किसी भी कभी की रचना मैं सुन न पाऊं मैं सबसे पहले पदारपण हुआ काविपाट के लिए पसांद जी का और वही से मैं सुनते सुनते देख रहा था इन्हों ने दो तरह की आयां आपके सामने प्रस्तुर किया एक तो राम के चरित्र का वर्डन करते करते वहां तक आपको जोड़ा और वरतमान परिपेक्ष में सारे दुखों का कारण पत्नी तक लेया करके आपको सिंटाया मैं एक बार दोनों के एक साथ जोड़ी तरके आपको बतानी की कोशिस करता हूँ फिर मैं अपनी मूर करता आपको सुनाओंगा कि अगर आज के बरतमान परिपेक्ष में रामाय को पुना लिखा जाए और हाज सके ऐसे पुरोधा उसको पुना लिखे हैं जो पत्नी प्रहार से प्युडित हैं तो वो किस तरह से लिखना चाहेंगे जरा देखें कि पत्नी प्युडित आधुने राम जैसे पती ने इस बार दूर तक स्वण हिरन का पीछा किया ताकि सीता हरन हो जाए ये बला तई जाए वापस आकर उसने जो मंजर देखा तो अपना माथा लिया ठोट क्योंकि आधुनिक राम को हराने के लिए आधुनिक रामन ने सीता हरन के वज़ाय मंदोद्री को भी दिया छोड़े तो आधुनिक परिवेश में पत्नी पीडित रहें और राम के लिए बहुत धन्वाद बहुत धन्वाद अब दोदे पत्नियों को छोड़ दिया तब और पहले एक पत्नी को हर लिया तो तब ही धरानी की रणिती ती तो रामण ने अपनी अभी रणिती बदली मैं मनिजविया का सुक्रगोजार हूँ कि वो अपनी सारी रचनाओं में कहीं न कहीं मुझे इंगित करते रहें कि महज जी हिमती है पत्नी के साथ आए महज जी साथ जनका और महज जी ऐसे महज जी ऐसे मैं हिर्दय तल से उनका आभारव्यत गरता हूँ और मैं यह चानता हूँ कि किसी से दुस्मनी निकाला जाए तो इसी तरह निकाला जाए कि लाठी भी ना मारनी पड़े और पब्लिक वो बेजज़त ही हो जाए और मैं जानता हूँ कि यह लोग मुझे तीन बज़े से ही पुला रहे थे हैं लेकिन मैं नहीं आपा रहा था कुछ मिसेस कायर क कभी सम्मेलन के पहले इन लोगों को करना था और मैं उन्हों उस्थित नहीं था तो इन्होंनों बदला लिया तो उसलिए चार लाइन मैं आपको प्रिसित करना चाहता हूँ मैं जबिया कि उसी का फल सफा कायम सफर जिसका रुहानी था उसी का फल सफा कायम सफर जिसका रुहानी था कदम धरती पिथे लेकिन निगाहे आस्मानी था और निभाई दुस्मनी मैंने सली के बादसाहत सी उसी का फल सफा कायम सफर जिसका रुहानी था कदम धरती पिथे लेकिन निगाहे आस्मानी था और निभाई दुस्मनी मैंने सली के बाद साहत सी, अग करोगे याद तुम मुझको कि दुस्मन खामदानी था, करोगे याद तुम मुझको कि दुस्मन खामदानी था, और कुछ लोग इस पे थोड़ा सा अपने बातों में भी बीजी हैं, कि ये तो सुने ही हैं, सुने ही है उनके लिए चार लाइन मैं कहना चाहूंगा कि आप मुझे थोड़ा से ध्यान से सुन लें क्योंकि ध्यान और ध्यान दोनों एक दूसरे की समानों पाती हैं आपका जितना ध्यान कम होगा आपके लिखाफि में ध्यान उतनी ही कम कर दी जाएगी अच्छा आगरे दूसरे प्रश्वी में करना चाहता हूँ कि मेरे हवसला अफजाई में कुछ कभी हो जाएगी क्योंकि इस रोता कम हो गया है और आपका ध्यान भी कम हो जाएगा तो साइद मैं मर जाओंगा तो मैं कविता की मार्थम से जिंदा रहूंगा आपके सामने मैं है ना मैं कहना चाहूँगा कि किसी का हौसला तूटा किसी के कम निगाही से किसी का हौसला तूटा किसी के कम निगाही से तुम्हारी गर तमना थी करो बरबाद तुम मुझको तुम्हारी गर तमना थी करो बरबाद तुम मुझको तो मेरी भी खलिस बाकी कि गुजरू उस तबाही से और कहूँ जो कुछ तो कहना है सिकायत तेरी नजरों का कहूँ जो कुछ तो कहना है सिकायत तेरी नजरों का सिकस्ते दिल ने मागा है जुबा बंदी इलाही से कहूँ जो कुछ तो कहना है सिकायत तेरी नजरों का सिकस्त दिल ने मागा है जुबा बंदी इलाही से किसी का हौसला टूटा किसी के कम लिगाही से अच्छा मैं आपको बता दूँ कि गजल मेरी मूल विधा नहीं है इसलिए आपको अपने असली जो मैं हिंदी कविता करता हूँ उसके लायक बनाने के लिए ये दो-तीर चीजे हमें कह दी ताकि आप अगर इसको जहल लेंगे तो हमको विश्पास हो जाएगा क्या हिंदी कविता जहल लेंगे और अगर वो जहल लेंगे तब मैं उससे बड़ा वाला सुना हूँगा तो हासे और छिकपुट और हलके मंचों पे बहुत चीजे हो गई अब थोड़ा सा गंधीर और जिंदगी के परिवेश को समझते हुए अपने जेहन तक उतारें और जिंदगी की यात्राओं को अपने मन में मनन करते हुए इस कविता को सुने बस यही इसका व्याख्या है बीच में कोई व्याख्या मैं नहीं करूँगा इक एक लाइन के सब्द का इस कविता को अपने जेहन में ध्यान में रखे और इस कविता को ध्यान में सुने जीत किसके लिए हार किसके लिए जीत किसके लिए हार किसके लिए उम्र भर जो च्छला प्यार किसके लिए और जिंदगी के सफर के अहर निस्पतिक ढो रहे हो घृदय भार किसके लिए जीत किसके लिए हार किसके लिए उम्र भर जो च्छला प्यार किसके लिए जिंदगी के सफर के अहर निस्पतिक धो रहे हो घृताय भार किसके लिए जीत किसके लिए हार किसके लिए पंक्ति देखे इसका और जीवन का पदारपड स्रीजन करता विश्परमाजी के माध्यम से क्योंकि उस रिजन करते हैं संकर बगवान उसको पालते हैं और विश्ण बगवान उसको पुनरद स्थाफित करते हैं अपने उपवन में भेजा था पहली दफा उसने आदम से तुमको बना आदमी फूल किसके लिए? फूल किसके लिए? खार किसके लिए? फूल किसके लिए? खार किसके लिए? किस लिए यह कवच? वार किसके लिए? जिन्दगी के सफर के अहर निस पथिक धो रहे हो घरदाई भार किसके लिए? अब यात्रस शुरू होती है देखें पंत के युद में पथपराजित हुआ पंध के युद्ध में पत पराजित हुआ ज्यात भी ना मिला और अगे अभी ज़स कहते हैं माय मिली नराव किसके लिए किस लिए ये सुलह रार किसके लिए ये तपन किस लिए ज्वार किसके लिए किस लिए ये सुलह रार किसके लिए जिन्दगी के सफर के अहर निस पते धो रहे हो फिरदाई भार किसके लिए अंतिम पक्ति धर्म प्राव्मोंक्स को दो लाइन में समेटी करने की क अंततह जो जिया सब प्रतिक्षित ही था अंततह जो जिया सब प्रतिक्षित ही साब सब पोस्पोन कि बच्चे की साधी हो जाएगे तब ये करेंगे उसका एडमिशन हो जाएगा तब तीरत करने जाएगे अपनी इक्षाओं को हमने हमेशा आगे के लिए ताला पोस्पोन कि जीवन जीने के लिए परिवार चलाने के लिए उस पे एक यात्रा करें दो लाइन में कि अंततह जो जिया सब प्रतिक्षित ही था धर्मधारूंगा होकर निवृत काम से अर्थकाभी चयन था मेरा ही चयन बस समय ना मिदा राम की नाम से अंततह जो जिया सब प्रतिक्षित ही था धर्मधारूंगा होकर निवृत काम से अर्थकाभी चयन था मेरा ही चयन बस समय ना मिला राम के नाम से भव नदी किस लिए धार किसके लिए भव नदी किस लिए धार किसके लिए हर कता का यही सार किसके लिए जिन्दगी के सफर के अहर निस पत्रिक धो रहे हो फिरदै भार किसके लिए जीप किसके लिए धार किसके लिए इसलिए ये सुधर रार किसके लिए बहुत धन्यवाद आप लोगोंने बहुत अच्छे से सुना और तालीम ना वजाने को मैं ये मान के चल रहा हूँ कि अभी भी आपके दिमाग में ये लाइने गूज रही है जिसको समझने के बाद जब आप फुर्सक में आ जाएंगे तब तालीम हो जाएंगे हाँ अब लगाती ही दो लट और सुना सकते हैं गंगा गंगा के पामन तक पे बैठे हुए हैं एक बड़ी रचना कि कुछ अंस आपको मैं सुनाना चाहूंगा गंगा जब पहाडों से उधरते हुए काशी तकाती है और इससे आगे बढ़ती और बक्सर तक उस समतल में हो जाती है तो उसके वेग में एक फिरता आ जाती है और वहां से कर्मनासा एक सहायक नदी है जो उसमें मिलती है और इसको उस पार पहुचाती है गंगा सागरता लेकिन कर्मनासाद के प्रती विग्यत्ति फैली हुई है कि कर्मनासा ऐसी नदी है जिसका पानी मात्र छूने से ही आपका पूरा कर्म नास हो जाएगा जबकि सचाई यह है कि चक्या चंदुलियों चंदुलियों कर्मनासाद के यही अंती मैं इसके बाद मैं अपना स्थान दोंगा ताकि आप यह समझ जाए कि कितनी दिर तक जिन्मा है इसलिए मैं पहले से यह बता दे रहा हूंगे यही अंती मैं हम प्रेंग की बात संकेतों ने कर दिये हैं देखें जरा से गंगा क्या कहती है एक तरफ गंगा बन करके सोचिएगा फिर करनासा बन के सोचिएगा कि मोक्ष मिल जाये धरा को पहले समझाया गया फिर तपस्या करके मुझे को स्वर्ग से लाया गया क्या करूं हूँ प्रफुलित डूब जाओं सोच में मुझे को बहना है बहू उस लोक या इस लोक में द्वन्द से पूरित हिरदय था कौन धारेगा मुझे जब गंगा स्वर्ग से आ रही थी तो उस प्रत्री पे क्या हमारे हस्र होने वाली है तो सीव के जटा में ही उसको विराजमान है उसको जांकारी हुई कि बंद से पूरित हिरदय था कौन धारेगा मुझे क्या पता इस लोक या देव थारेगा मुझे मानकर अपनी नियती में इस धरा पर आ गई, देवस्थल जमुदी पे हिमसिखर पर चा गई, लोकेश से रिशिकेश तक हरिद्वार तक उद्गार से, आगे बढ़ी कासी चढ़ी खुद के संचित भार से, अब तलक की यात्रा में वेग था, उमंग था, पत्थरों को काटने का एक पहाडी ढंग था, सामने परिद्रिश सम्तल मुझको भर्माने लगा, वेग में भी थीरता और छीरता आने लगा, सामने परिद्र से संतल मुझे को भर्माने लगा वेग में ही छिडता और थीरता आने लगा पाप को भी नास करने का सहारा चाहिए ही मुझे नदी को एक अविरल तेज धारा चाहिए ही तब सहारा देने मुझे को पास एक आई नदी गुम हुआ अस्तित जिसका बन के परचाही नदी कर्म नासा नाम था पर एक अलग वेवहार देखा कर्म नासा नाम था पर एक अवलग वेवहार देखा कर्म नासा के उलट ओ कर्म का उपहार देखा कर्म नासा से उलट ओ कर्म ऐसा कर गई मैं सभी को तारती क्या खुद उसी से तर गई बहुत भिल्वा तब सहारा दे ने मुझको पास एक आई नदी गुम हुआ अस्तित जिसका बन के पर छाई नदी कर्मनासा नाम थाप पर एक अलग बेवहार देखा कर्मनासा के विरुद कर्म का उपहार देखा कर्मनासा से उलटो कर्म ऐसा कर गई मैं सभी को तारती क्या खुद उसी से तर गई तार कर मुझको मुझी में खुद भी वो बहने लगी प्रस्न का मुखभावदे करबद हो कहने लगी तुम रहो निर्मल सदा पर मुझको एक अधिकार देदो बेदना बाधा विसद अफमान का संसार देदो पर तुम्हारी माननेता को रंच भरवी ठेश होगा आस्था विहीन नर का अर्ध सत परिवेश होगा हुँ अमान मैं अगर इस्टाप संग दिन काट लोगी पर तुम्हारी माननेता को रंच भरवी ठेश होगा आस्था विहीन नर का अर्ध सत परिवेश होगा महसूसती मंदाक नीमिट मौन मन मरमग्य को कैसे कहदू काल कारक कर्म नासा कर्म को तजदिया स्तित्व जिसने खुद गुजर कर वेदना से संभव नहीं उसका हिर्दय हो सुन सब सम्वेदना से महसूसती मंदाक नीमिट मौन मरमग्य को कैसे कह दू काल कारक कर्म नासा कर्म को तजदिया अस्तित्व जिसने खुद गुजर कर वेदना से संभव नहीं उसका हिर्दे हो सुन सब सांवेदना से पूछती तब जानवी जिन जोड़ कर अंतर गथा कर्म नासा तुम बताओ कर्म नासा की कथा क्यों तुम तुम बताओ कर्म नासा की कथा क्यों तुम्हारी हर कहानी आह विचलित कर रही है क्यों तुम्हारी हर कहानी आह विचलित कर रही है आदि तेरा अंत तेरा प्रस्न किंचित कर रही है क्या तुम्हें यह भान है कि हम नदी का धर्म क्या है गन्दधिकार पर ये कि तुम कर्म को नास करती हो क्या तुम्हें यह बान है कि हम नदी का धर्म क्या है सारे सरिता मुख कलंकित नरवली का मर्म क्या है अस्तित उपरपा चोट गहरा पट हिर्दय के खोलती है अस्तित उपरपा चोट गहरा पट हिर्दय के खोलती है, नीरपाय का भेद करके कर्वनासा बोलती है, हाँ, मुझे यह याद है कि सत्य क्या है, धर्म क्या है, पाप क्या है, पूर क्या है, भाव क्या है, मर्म क्या है, सन निकट अपने तटों पे सब भिता विस्तार हो नील हो या टेंस हो या सिंदु की वो धार हो पोशना सारे सजीवों को नदी का धर्म है कर्म को ही नास कर दूँ ये ना अपना कर्म है जिस मनुष को मा ने अपना नीज पै अर्मित दिया जिस मनुष को मा ने अपना नीरपय अम्रित दिया कर्मनाशा की उबाधी निजस्वार्थ में उसने दिया पर तुभारी कर्मनाशा सोच पर ही खेद है कर्म और फिर कर्म में देखो तो गहरा भेद है एक तरफ के कर्म है जो स्वर्ट की सीडि़ी चपा एक तरफ पे कर्म के आधार पे पीड़ी बना, एक तरफ निस्वार्थ तुमसा ताकती भागी रती, एक तरफ तो लोब से पैदा हुआ निस्वार्थी, और एक तरफ निस्वार्थ तुमसा तारती भागी रती, एक तरफ निस्वार्थ तुमसा तारती भागी रती, एक तर करनासा और गंगा के बीच में और हमें लग रहा है कि इसके यहीं प्रिग्राम देना चाहिए और बहुत आभार बहुत धन्यवाद बहुत बड़ी बात है एक तो इतनी अच्छी रचना और इतने कठिन शब्दों का चैन उपर से सभी सभी शब्दों को याद करना कितनी बड़ी बात है आज आपका जनम दिन है मैं आपके सारे मित्रों से यागरा करता हूँ एक-एक माला पहना करके इनको जनम दिन की बढ़ाई दे इसते बढ़िये सम्मान और क्या हो सकता है हर बार आप जन्म दिन ऐसे मनाईए खुश हो के काईनात में खुशिया लुटाइए जीवन में आपके न कोई गम रहे कोई हम दिल से दूआ कर रहे हैं मस्कुराईए बस आप मस्कुराते रहे और जन्म दिन ऐसे ही मनाते रहे बाबा विश्वनाद आपको और आपके पुरे परिवार को सुखी रखे